हेलो जी, कैसे हो सारे? This is Lakshay. तो हम आ चुके हैं हमारे OS के लेक्चर नंबर 12 पर और आज से हम शुरू करने वाले हैं Process Scheduling algorithm के बारे में डिस्कस करना, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है प्रोसेस मैनेजमेंट का, ठीक है। बट Process Scheduling algorithm पे डायरेक्टली जंप करने से पहले कुछ टर्म्स है, कुछ jargons है जो आपको पता होने चाहिए, क्योंकि इनको हम बहुत ज़्यादा यूज़ करने वाले हैं आगे वाले लेक्चर्स में, ठीक है। तो सबसे पहले जान लेते हैं यार Process Scheduling होता क्या है, ठीक है। Process Scheduling होता क्या है, तो इसके बारे में आपको इंट्यूशन होगी ही, क्योंकि हम प्रीवियस लेक्चर्स में इस बारे में डिस्कस कर चुके हैं, बट फिर भी मैं जल्दी से इसको एक बार डिस्कस करता हूँ। हमारे पास एक रेडी क्यू होती है, ठीक है। हमारे पास सीपीयू होता है, सीपीयू पे रन स्टेट में सारी प्रोसेसेस आती हैं, ठीक है, यहाँ से एग्जिट कर जाती हैं। हमारे पास यहाँ पे शॉर्ट टर्म शेड्यूलर क्या डिस्पैच करता है, ठीक है, डिस्पैच करता है कोई भी प्रोसेस को। यहाँ पर हमारे पास P one, P two, P three करके बहुत सारी प्रोसेसेस पड़ी हो सकती हैं, ठीक है। अब हो गया क्या, यहाँ पर रेडी क्यू में जो प्रोसेस आती है वो आपका लॉन्ग टर्म शेड्यूलर लेके आता है। आप क्या करते हो, आप सारे प्रोसेसेस इसमें डाल देते हो रेडी क्यू में। उसके बाद OS क्या करता है, OS रेडी क्यू से कोई भी प्रोसेस पिक करता है, पिक करके सीपीयू को देता है और depending upon the algorithm you are using वो प्रोसेस एग्जीक्यूट होती है और उसके बाद कुछ टाइम क्वांटम के बाद वो प्रोसेस वापस से रेडी क्यू में आ जाती है, ठीक है, वापस से रेडी क्यू में आ जाती है और वेटिंग स्टेट पे चली जाती है, आयो करती है अगर तो, ठीक है। और इस तरीके से चीज़ें हमारी वर्क करती हैं, ठीक है। तो आपका जो ये वाला काम है रेडी क्यू से, रेडी क्यू से प्रोसेस को पिक करना, कौन सी प्रोसेस पिक होगी वो प्रोसेस को चूज करना, देन उस प्रोसेस को यहाँ पर स्केड्यूल करना, ये वाला जो काम है ये आपका काम सीपीयू शेड्यूलर करता है। तो प्रोसेस कौन सी पिक होगी, एग्जैक्टली कौन सी प्रोसेस पिक होगी, ये कौन करता है, ये आपका Process Scheduling algorithm बताती है, ठीक है। ये सिलेक्शन का प्रोसेस जो है ये Process Scheduling algorithm करती है, ठीक है। और इसको मैं CPU Scheduling भी बोलता हूँ, ठीक है। और एक्चुअली जो किसी प्रोसेस को सीपीयू को कंट्रोल देना, जो ये वाला काम जो मॉड्यूल करता है उसको मैं डिस्पैचर बोलता हूँ, ये हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो सीपीयू शेड्यूलर क्या करता है, जब भी आपका सीपीयू आइडल हो जाता है तो मुझे रेडी क्यू से कोई ना कोई एक प्रोसेस पिक करनी पड़ेगी, वो पिक करके मैं सीपीयू को दूंगा एंड सो ऑन, ये काम चलता रहता है, इसको मैं CPU Scheduling बोलता हूँ, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले हम एक बार शाउट आउट दे दें हमारे स्पॉन्सर्स को। So this video sponsored by Coding Ninjas, India's leading coding education platform. बहुत सारी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी जैसे कि Amazon, Adobe, Commvault अपने टेक्निकल इंटरव्यूज में फोकस करती हैं OS वाले पार्ट पर। तो इन इंटरव्यूज को क्लियर करने के लिए आपका OS वाला पार्ट बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होना चाहिए। सो Coding Ninjas को प्रोवाइड करता है comprehensive and in depth course जो कि इन सारे कंसेप्ट्स को अच्छे से कवर करता है। उसके अलावा जितने भी थ्योरेटिकल कंसेप्ट्स हैं वो सारे लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को मैप करके सिखाए जाते हैं। कोर्स के साथ साथ आपको one on one doubt session भी प्रोवाइड किया जाता है। उसके अलावा जो फैकल्टी आपको पढ़ाएंगे वो एनवीडिया, माइक्रोसॉफ्ट जैसी बड़ी बड़ी कंपनी से हैं।
उसके अलावा मैं बोलूँ तो इस कोर्स में आपको 12 आवर से ज़्यादा का कंटेंट मिलेगा, 150 से ज़्यादा प्रॉब्लम्स आप सॉल्व करेंगे, 12 से ज़्यादा आप प्रोजेक्ट्स में हैंड्स ऑन करेंगे। उसके अलावा Coding Ninjas पे आपको बहुत सारे different different computer science related courses मिल जाएंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं पेड कोर्सेज में तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जिससे आपको मैक्सिमम अवेलेबल डिस्काउंट मिल जाएगा। Thank you. ठीक है, कंटिन्यू करते हैं। तो हमारे पास ना दो टाइप की स्केड्यूलिंग एल्गोरिदम्स होती हैं। पहला non pre-emptive, non pre-emptive scheduling. ये दो टाइप के मैं पैराडाइम बोल सकता हूँ, दो टाइप के तरीके हैं करने के, ठीक है। Non Pre-emptive में क्या होता है कि आपने एक बार प्रोसेस को सीपीयू दे दिया, ठीक है, आपकी ये P1 प्रोसेस थी, यहाँ पे आपका सीपीयू था, आपने एक बार इसको दे दिया अगर सीपीयू, एक बार ये यहाँ से डिस्पैच हो गया, डिस्पैचर ने एक बार डिस्पैच कर दिया, ठीक है, डिस्पैच करने के बाद ये प्रोसेस जो है ये सीपीयू को तब तक लेके रखेगी जब तक आपकी या तो प्रोसेस टर्मिनेट कर जाए, या तो आपकी प्रोसेस टर्मिनेट कर जाए, या फिर वो वेट स्टेट पे चली जाए, यानी कि आईओ करने चली जाए, ठीक है। तो यही दो तरीके हैं किसी Non Pre-emptive Scheduling algorithm में, जिसमें कि या तो टर्मिनेट होगा तब प्रोसेस जो है वो सीपीयू को छोड़ेगी, वरना वेट होगा यानी आईओ करने चला जाएगा तब प्रोसेस को छोड़ेगी। तो इसको मैं Non Pre-emptive Scheduling का मेथड भी बोलता हूँ, मतलब एक बार सीपीयू मिल गया तो मिल गया, उसके बाद वो छोड़ेगा नहीं। यानी कि इसमें कौन सी चीज़ मिस कर रहे हैं हम, एक चीज़ मिस कर रहे हैं कि टाइम क्वांटम वाली चीज़ हम मिस कर रहे हैं। जो टाइम शेयरिंग हमने पढ़ा था ना कि सीपीयू जब भी किसी प्रोसेस को एग्जीक्यूट करते हुए अगर कुछ एक्स अमाउंट ऑफ टाइम हो गया, कुछ X amount of time quantum हो गया, उसके बाद सीपीयू जो है उस प्रोसेस को छोड़ देता था और वापस से रेडी क्यू में चली जाती थी प्रोसेस। ये वाली जो चीज़ है, टाइम शेयरिंग वाली चीज़ जो है, ये Non Pre-emptive में नहीं होती, ठीक है। अब इसका दूसरा टाइप क्या होता है, preemptive, preemptive scheduling. Preemptive scheduling में क्या होगा, इसमें क्या होता है कि ये तो होता ही है कि जब टर्मिनेट हो जाएगी तब तो प्रोसेस जो है सीपीयू को छोड़ ही देगी, उसके अलावा जब वेट स्टेट पे जाएगी तब भी आईओ करने जाएगी तब भी ऐसा होगा ही कि वो सीपीयू को छोड़ देगी। बट दूसरा एक और एक्स्ट्रा चीज़ इसमें क्या होती है कि टाइम क्वांटम जब एक्सपायर होता है, टाइम क्वांटम जब एक्सपायर होता है तब भी जो प्रोसेस है वो सीपीयू को फ्री कर देती है, ठीक है, और वापस से रेडी क्यू में चली जाती है। तो ये दो तरीके की आपकी CPU Scheduling होती है, ठीक है। तो अगर मैं इनको कंपेयर करना चाहूँ तो स्टारवेशन जो होती है, स्टारवेशन स्टारवेशन क्या होता है? स्टारवेशन ये है कि एक किसी एक प्रोसेस को ना सीपीयू मिल ही नहीं पा रहा है, यानी कि मान लो कोई हाई प्रायोरिटी जॉब है या फिर कोई एक जॉब बहुत ज़्यादा सीपीयू को लेके ही बैठी हुई है, वही वही काम करे जा रही है, ठीक है। कोई जो लो प्रायोरिटी जॉब है या फिर कोई जो रेडी क्यू में जो दूसरी जॉब्स हैं उनको टाइम ही नहीं मिल रहा है, तो जो दूसरी जॉब्स है जिनको टाइम नहीं मिल रहा है उनको मैं बोलता हूँ दे आर स्टार्व्ड, यानी कि प्रोसेस स्टारवेशन हो रहा है। तो अगर मैं कंपेयर करूँ तो प्रोसेस स्टारवेशन किस में ज़्यादा होगा, प्रोसेस स्टारवेशन किस में ज़्यादा होगा? Non Pre-emptive के अंदर प्रोसेस स्टारवेशन ज़्यादा होगा, ठीक है, ज़्यादा होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि Non Pre-emptive के अंदर टाइम शेयरिंग वाला पार्ट मिसिंग है, ठीक है। अगर कोई ऐसी जॉब मिल गई मुझे जो बहुत ही सीपीयू इंटेंसिव है, ठीक है, बहुत टाइम लगाएगी, 20-30 मिनट में मान लो वो 20-30 मिनट्स लेगी वो चलने में, तो और कोई उसके अंदर आईओ की इंस्ट्रक्शन नहीं है, 20-30 मिनट्स बाद वो टर्मिनेट करेगी, तो 20-30 मिनट के लिए बाकी प्रोसेसेस जो रेडी क्यू में होंगी वो क्या करेंगी, स्टारवेशन में चली जाएंगी। तो इसकी वजह से ये जो Non Pre-emptive वाला मेथड है ये स्टारवेशन ज़्यादा करता है। Pre-emptive वाले मेथड में स्टारवेशन नहीं होती है क्योंकि उसके अंदर टाइम क्वांटम होता है, नहीं होती है टर्म नहीं, मैं बोलूँगा कि कम होती है, क्योंकि उसके अंदर हर प्रोसेस को कुछ ना कुछ मौका मिलेगा थोड़ी देर बाद, क्योंकि टाइम क्वांटम एक्सपायर हो गई, टाइम क्वांटम एक्सपायर होगा तो उसके बाद दूसरी प्रोसेस को मौका मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूँ कि Pre-emptive में, स्पेलिंग गलत हो रही है, Pre-emptive में जो स्टारवेशन है वो कम होती है, ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं कि सीपीयू यूटिलाइजेशन किस में ज़्यादा है, सीपीयू यूटिलाइजेशन किस में ज़्यादा है। आप बोलोगे स्टारवेशन के हिसाब से ही आपको आइडिया लग ही गया होगा कि सीपीयू यूटिलाइजेशन किस में ज़्यादा होगी। तो Pre-emptive के अंदर ज़्यादा सीपीयू यूटिलाइजेशन होती है क्योंकि ज़्यादा प्रोसेसेस को मौका मिलता है अपना काम करने का, तो एक पर्टिकुलर टाइम में ज़्यादा प्रोसेसेस, नंबर ऑफ प्रोसेसेस आपकी सीपीयू जो है वो उन पर वर्क कर रहा होगा, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूँ कि जो Pre-emptive है उसके अंदर हाई सीपीयू यूटिलाइजेशन होती है। तीसरा पॉइंट मैं डिस्कस कर सकता हूँ, फर्स्ट सेकंड थर्ड, ओवरहेड किस में ज़्यादा होते हैं। ओवरहेड अगर मैं बात करूँ तो आपका Pre-emptive में ओवरहेड ज़्यादा होते हैं। Pre-emptive में ओवरहेड क्यों ज़्यादा होते हैं? क्योंकि इसके अंदर apart from that going for IO and termination एक एक्स्ट्रा ओवरहेड है कि अगर एक सेकंड का टाइम क्वांटम रखा हुआ है तो हर सेकंड के बाद प्रोसेस जो है चेंज हो जाएगी, यानी कि हर सेकंड के बाद सीपीयू को कोई नई प्रोसेस एग्जीक्यूट करनी पड़ेगी, यानी कि जो शॉर्ट टर्म शेड्यूलर है कोई नई प्रोसेस पिक करके दे देगा उसको, ठीक है। तो इसकी वजह से इसमें ओवरहेड ज़्यादा है, मतलब ज़्यादा बेसिकली एक ही सेकंड में अगर चेंज चेंज कर रहे हैं हम तो 10 सेकंड में 10 प्रोसेस चेंज हो जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए ओवरहेड मैं बोलूँगा इसमें ज़्यादा है। तो ये आपका कंपेरिजन हो गया Pre-emptive और Non Pre-emptive Scheduling algorithm में, ठीक है। अब हम डिस्कस करते हैं गोल्स, इसके goals of CPU scheduling algorithms.
मेरे गोल्स क्या हैं, मतलब अगर मान लो मैं अपना OS यूज़ कर रहा हूँ या फिर मैं अपना OS डिज़ाइन कर रहा हूँ, तो जब भी मैं अपना OS डिज़ाइन करूँगा तो उसकी जब मैं प्रोसेस मैनेजमेंट का पार्ट उसमें मैं कोड कर रहा हूँ तो मैं सबसे पहले सोचूंगा कि जो CPU Scheduling algorithm मैं यूज़ करूँगा, जो Process Scheduling algorithm मैं यूज़ करूँगा, वो मैं किस पैरामीटर्स पे बनाऊँ, यानी कि मैं मेरे गोल्स क्या होंगे, वो एल्गोरिदम क्या फुलफिल करेगी, ठीक है। उन गोल्स के बारे में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला मेरा गोल है, सबसे पहला मेरा गोल है कि मैं सबसे चाहता हूँ कि मैक्सिमम सीपीयू यूटिलाइजेशन हो। मैक्सिमम सीपीयू यूटिलाइजेशन के बारे में हम स्टार्टिंग से ही पढ़ रहे हैं, डे वन से ही पढ़ रहे हैं कि भाई मैं चाहता हूँ सीपीयू जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट रिसोर्स है, मैं नहीं चाहता कि सीपीयू जो है वेट करे, थोड़े सेकंड के लिए भी वेट करे, ठीक है। दूसरा पार्ट क्या है, मैं चाहता हूँ कि मिनिमम Turn-around टाइम हो, ठीक है। अब ये Turn-around टाइम क्या होता है, ठीक है, Turn-around टाइम क्या होता है कि कि जब भी सबसे पहले जॉब जो है आपकी रेडी क्यू में आई है और टर्मिनेशन तक का बीच का टाइम, यानी कि जब भी आपकी जॉब, कोई भी जॉब है वो रेडी क्यू में आई, जब मान लो पी वन रेडी क्यू में आई और उसके बाद जो भी आपका बेसिकली आयो किया उसने, कभी बीच में वेट स्टेट पे भी गई होगी या फिर प्रीएम्प्ट भी हो गई होगी, यानी कि वापस रेडी क्यू में भी आई होगी, ऐसे ऐसे चलता रहा होगा आपका। जब भी वो एग्जिट करेगी ना, फाइनल टर्मिनेट होगी, उसके बीच का टाइम, यानी सबसे पहले जब वो रेडी क्यू में आई, ठीक है, और जब वो एग्जिट कर रही है उसके बीच का डिफरेंस मैं बोल रहा हूँ Turn-around टाइम। तो Turn-around टाइम मैं सबसे कम चाहता हूँ, यानी कि प्रोसेस अगर रेडी क्यू में आ गई तो मैं चाहता हूँ जल्दी से जल्दी वो पर्टिकुलर प्रोसेस जो है एग्जीक्यूट हो जाए, पूरी एग्जिट कर जाए, ठीक है। तीसरा तीसरा है आपका minimum wait time. Minimum wait time, minimum wait time का क्या मतलब है कि मैं चाहता हूँ कि जो प्रोसेस है ना वो सीपीयू का कम से कम वेट करे, यानी कि जब भी कोई प्रोसेस मान लो रेडी क्यू में चली जाती है वापस से, यानी कि सीपीयू जो है उसको प्रीएम्प्ट कर देता है, हमारे एल्गोरिदम बोलती है कि अभी दूसरी प्रोसेस को एग्जीक्यूट करना है, तो उस केस में मैं चाहता हूँ कि सबसे कम वेटिंग टाइम हो, हर प्रोसेस का सबसे कम वेटिंग टाइम होना चाहिए, कम से कम वेटिंग टाइम। मैं वेट नहीं कराना चाहता किसी प्रोसेस को, अगर ज़्यादा वेटिंग होगी तो स्टारवेशन हो जाएगा, ठीक है। चौथा चौथा पॉइंट है आपका minimum response time. Response time क्या होता है? रिस्पॉन्स टाइम क्या होता है? ये टाइम है कि जब भी आपकी प्रोसेस रेडी क्यू में आई, ठीक है, और उसको सबसे पहली बार सीपीयू मिला, उसके बीच का डिफरेंस, यानी कि आपकी प्रोसेस रेडी क्यू में आई, ठीक है, आने के बाद उसको सीपीयू सबसे पहली बार कब मिला, फर्स्ट टाइम, उसको मैं कह रहा हूँ रिस्पॉन्स टाइम। तो मैं चाहता हूँ कि जब भी कोई प्रोसेस रेडी क्यू में आ जाए तो जल्दी से जल्दी उसको ना एटलीस्ट पहली बार तो सीपीयू मिल जाए, एटलीस्ट पहली बार, यानी उसकी इंस्ट्रक्शन साइकिल्स, यानी कि बोलूँ मैं प्रोग्राम थोड़ा एग्जीक्यूट होना शुरू तो हो, ऐसा ना हो कि मैंने रेडी क्यू में डाल तो दी प्रोसेस बट वो काफ़ी टाइम से प्रोसेस पड़ी हुई है, उसको एक भी बार सीपीयू नहीं मिला है, ठीक है। तो ये भी मैं नहीं चाहता। फिफ्थ पॉइंट क्या होगा? फिफ्थ पॉइंट है हमारा मैक्सिमम थ्रूपुट। मैक्सिमम थ्रूपुट चाहता हूँ। ये थ्रूपुट क्या होता है? थ्रूपुट होता है number of processes completed per unit time, ठीक है। ये बेसिकली मेजर है किसी भी CPU Scheduling algorithm को मेजर करने का, कि मैं चाहता हूँ कि थ्रूपुट जो है ना मेरे सिस्टम की, जो मेरे पूरे प्रोसेस है, प्रोसेस मैनेजमेंट का सिस्टम है पूरा विद सीपीयू, मैं चाहता हूँ पूरे सिस्टम जो है सबसे ज़्यादा उसकी थ्रूपुट हो, कि वो सबसे ज़्यादा number of processes per unit time execute कर पाए। ये हम क्यों कर रहे हैं? इसका मेन गोल यही है कि मैं चाहता हूँ मैक्सिमम सीपीयू यूटिलाइजेशन हो, ठीक है। इसीलिए मैं अपने सिस्टम को फास्ट चाहता हूँ, सिस्टम जो है बहुत ही एफिशिएंटली वर्क करे, इसलिए ये सब मेरे गोल्स मैं डिसाइड कर रहा हूँ और अपने दिमाग में रख रहा हूँ before designing my CPU scheduling algorithm, ठीक है। अब इन टर्म्स को जो इन हमने टर्म्स ये डिस्कस करी हैं, मैं एक बार इनको और थोड़ा एलेबोरेट होके हम डिस्कस करते हैं थ्रू नोट्स, ठीक है। नोट्स पे आ जाते हैं। तो सबकी डेफिनेशंस हमने लिख दी हैं। तो सबसे पहले मैं बोलूँ थ्रूपुट, तो number of processes completed per unit time. अब उसके बाद एक चीज़ आती है Arrival टाइम। अब Arrival टाइम क्या होता है? Time when process is arrived at the ready queue, ठीक है। आपका जो सिस्टम है, सिस्टम के अंदर आपका एक टाइमलाइन चले जा रही है टी इक्वल टू जीरो, जब भी आपने सिस्टम ऑन किया होगा उसके बाद आपका क्लॉक चलती रही होगी, ठीक है। अब उस क्लॉक में किस पॉइंट पर, किस टाइम पर जो आपकी प्रोसेस है वो रेडी क्यू में आई थी, उसको मैं बोल रहा हूँ Arrival टाइम, ठीक है। दूसरा होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बर्स्ट टाइम, जो आपको पता होना चाहिए। बर्स्ट टाइम का क्या मतलब है? सबकी शॉर्ट फॉर्म है बी टी ए टी, ठीक है। बर्स्ट टाइम होता है the time required by process for its execution, ठीक है। ये यहाँ पे एक्स्ट्रा लिखा हुआ है, इसको हटा देंगे। तो प्रोसेस को एक्चुअली कितना टाइम चाहिए एग्जीक्यूट होने को, इसका मतलब ये है कि मान लो कोई और प्रोसेस ना हो, आपकी कोई भी प्रोसेस आपकी रेडी क्यू में ना हो, किसी सिस्टम में सिंपल ही एक ही प्रोसेस हो, अगर एक ही प्रोसेस हो तो कितना उसे टाइम लगेगा, सिंगल ओनर हुई अगर वो प्रोसेस सीपीयू की, तो उसे कितना टाइम एक्चुअली लगेगा, उसको मैं बर्स्ट टाइम बोल रहा हूँ, ठीक है, बर्स्ट टाइम बोल रहा हूँ। आप नाइन्थ है कि आपका Turn-around टाइम क्या होता है, Turn-around टाइम क्या होता है। Turn-around टाइम हमने डिस्कस कर लिया, time taken from the first time process enter ready queue till it terminate. तो ये आपका Turn-around टाइम होता है। उसके बाद मैं डिस्कस करना चाहूँगा कंप्लीशन टाइम। कंप्लीशन टाइम क्या होता है? Time taken till process gets terminated, यानी कि जब वो सबसे पहले उसका अराइवल हुआ, अराइवल होने के बाद वो बेसिकली सबसे पहले उसको रिस्पॉन्स टाइम मिला होगा, सबसे पहले वो स्केड्यूल हुई होगी, फिर उसके बाद वो वेट पे गई, फिर वापस से रेडी क्यू में आई, फिर दोबारा स्केड्यूल हुई होगी, फिर टाइम क्वांटम एक्सपायर हुआ, वापस से रेडी क्यू में गई, ऐसे कर करके आपकी प्रोसेस जो है डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में ट्रैवल करती रहती है, हमने पढ़ा है। तो कंप्लीशन टाइम क्या है? एक्चुअली जब लॉन्ग टर्म स्केड्यूलर ने उसको रेडी क्यू में डाला था टिल वो एग्जिट हो गई, उसके बीच का डिफरेंस जो है वो आपका कंप्लीशन टाइम है, ठीक है। कंप्लीशन टाइम से आप कंफ्यूज हो सकते हो कि Turn-around टाइम फिर क्या होता है। Turn-around टाइम होता है C T minus A T, यानी completion time minus arrival time, इसको मैं Turn-around टाइम बोल रहा हूँ। उसके बाद हमारा आता है wait time. Wait time हमने डिस्कस किया, time process spends waiting for the CPU. इसके अगर मैं फॉर्मूला बताऊं तो wait टाइम होगा आपका T A T minus B T, यानी turn around time minus burst time. आपका जो W T equal to TAT minus B T क्यों है? क्योंकि Turn-around टाइम एक्चुअली होता क्या है, जब वो प्रोसेस सबसे पहले रेडी क्यू में आई थी जब तक वो टर्मिनेट होगी, ठीक है। और बी टी क्या है, एक्चुअली उसको कितना टाइम एक्चुअली लगना है अगर वो सिंगल प्रोसेस हो सिस्टम के अंदर, ठीक है। तो मैं चाहता हूँ कि ये वेटिंग टाइम कम से कम हो, इसलिए ये जो वेटिंग टाइम कैसे बनेगा, Turn-around टाइम जो एक्चुअली उसे कितना टाइम लगा है माइनस एक्चुअली उसे कितना लगना था आइडली, ठीक है, इसके बीच का डिफरेंस मैं वेटिंग टाइम बोल रहा हूँ, ठीक है। तो ये हो गया हमारा डिफरेंट टाइप के jargons हमने डिस्कस कर लिए हैं। अब हम चलते हैं अपनी सबसे पहली सबसे पहली Scheduling algorithm पे, जिसका नाम है, सबसे सिंपल है ये FCFS, first come first serve. सबसे आसान Scheduling algorithm है, इसको समझना भी बहुत आसान है। इसमें क्या कर रहे हैं हम, जो भी प्रोसेस रेडी क्यू में सबसे पहले आएगी, जो भी प्रोसेस रेडी क्यू में सबसे पहले आएगी, मैं उसको उठा के सीपीयू को असाइन कर दूंगा, ठीक है। तो यानी कि मान लो P1, P2, P3, मान लो ये क्यू की तरह लाइन से आई है, सबसे पहले ये आई है, फिर उसके बाद ये आई थी, फिर उसके बाद ये आई है, ये तीन जॉब्स आई हैं, ठीक है। अब ये तीन जॉब आई हैं तो FCFS scheduler क्या करेगा, जो सबसे पहले आई थी उसको उठा के सीपीयू को डिस्पैच कर देगा, उसको सेलेक्ट करेगा। वो क्या करेगा, इसको उठा के बोल देगा सेलेक्टेड फर्स्ट, ठीक है, और डिस्पैचर को बोल देगा कि भाई इसको सीपीयू प्रोवाइड कर दो। तो इस तरीके से फ्लो चलेगा। जब P1 एग्जीक्यूट हो जाएगा तो P2, P2 एग्जीक्यूट हो जाएगा तो P3, ठीक है। सबसे सिंपल एल्गोरिदम है, बट इस एल्गोरिदम में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जिसको मैं बोलता हूँ Convoy Effect. Convoy Effect समझने से पहले ना एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। हमारे पास एक एग्जाम्पल है, मान लो एक सिनेरियो है, कुछ प्रोसेसेस आई हैं हमारे पास। जैसे पहला एग्जाम्पल है, मान लो मेरे पास प्रोसेसेस क्या है, वन टू, मैं इसको बना लेता हूँ।
ठीक है, तो ये मैंने एक सिनेरियो बनाया है, ये हमारे पास ये एक सिनेरियो है जिसके अंदर हमारे पास एक टेबल दी हुई है जिसके अंदर प्रोसेसेस का पीआईडी लिखी हुई है, पहली प्रोसेस, दूसरी प्रोसेस, तीसरी प्रोसेस, इन सबके अराइवल टाइम हमें मिले दिए हुए हैं, अराइवल टाइम हमारे पास है, हमारे पास इन सबके बर्स्ट टाइम है, ठीक है, इन सबके बर्स्ट टाइम है। तो अब हम ये सारी वैल्यूज़ को निकालना चाहते हैं, ठीक है, तो इसको निकालने के लिए हम एक तरीका यूज़ करते हैं, इसको मैं गैंट चार्ट भी बोलता हूँ, ठीक है, G A N T T chart शायद ये स्पेलिंग होती है, ठीक है, गैंट चार्ट बोलता हूँ मैं इसको। अब मैं इसको कैसे इसको बनाऊंगा अब ये देखते हैं हम, ठीक है। तो जब मैं बोलता हूँ कि टी इक्वल टू ज़ीरो था, ठीक है, टी इक्वल टू ज़ीरो पे कौन सी प्रोसेस आई, FCFS आपका स्केड्यूलर है, तो आप क्या करोगे, FCFS सबसे पहले सबसे पहले जो आई थी जिसका अराइवल टाइम सबसे पहले था ज़ीरो थी, यानी कि इस केस में ज़ीरो, उसको मैं सबसे पहले उठा के स्केड्यूल कर दूंगा। तो सबसे पहले पी वन स्केड्यूल हो जाएगी। पी वन कब तक चलेगी, इसका बर्स्ट टाइम क्या है ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी यूनिट्स तक चलेगी। ट्वेंटी यूनिट्स के चलने के बाद क्या होगा, जब पी वन एग्जीक्यूट हो गई तो फिर पी टू आएगी मेमोरी में, पी टू आएगी तो पी टू का आप क्या बर्स्ट टाइम है, पी टू का बर्स्ट टाइम है आपका टू, तो ट्वेंटी पूरी टाइमलाइन, अगर मैं टाइमलाइन इस गैंट चार्ट पूरी टाइमलाइन बताता है, ठीक है, पूरी टाइमलाइन में अगर ट्वेंटी सेकंड हो चुके हैं तो इसको ट्वेंटी प्लस टू कितना सेकंड हो जाएगा, ट्वेंटी टू सेकंड्स हो जाएंगे। फिर उसके बाद आपकी पी थ्री आ जाएगी, पी थ्री आ जाएगी तो twenty two plus twenty twenty four इतने सेकंड्स हो जाएंगे। तो अगर मैं आप बोलूँ कि मेरे पास कंप्लीशन टाइम क्या रहा, जो एक्चुअल कंप्लीशन टाइम जो है वो पी वन का ट्वेंटी सेकेंड ही है, पी टू का कितना है ट्वेंटी टू सेकेंड है, इसका ट्वेंटी फोर सेकेंड है, ठीक है। अगर मैं Turn-around टाइम निकालने की कोशिश करूँ तो टर्मिनल Turn-around टाइम क्या होता है, C T minus A T, completion time minus arrival time. तो आपका Turn-around टाइम कितना निकलेगा, हम निकाल लेते हैं जल्दी से, इसके ट्वेंटी आएगा, ये ट्वेंटी वन आएगा, ये ट्वेंटी थ्री आएगा, ठीक है। अब हम डब्ल्यू टी निकाल लेते हैं, यानी कि वेटिंग टाइम निकाल लेते हैं। वेटिंग टाइम क्या होता है, T A T minus B T, right. T A T minus B T मैं करूँगा तो ये जीरो आएगा, इसने जीरो सेकेंड वेट किया क्योंकि आते ही सीधा एग्जीक्यूट हो गई थी वो। इसने total twenty one minus two nineteen second wait किया, इसने ट्वेंटी सेकेंड्स वेट किया। यहाँ पर थोड़ी गलती हो गई है, यहाँ पर नाइनटीन ही आएगा, ये C T minus A T अगर मैं करूँगा तो ये ट्वेंटी टू आएगा, ठीक है। ट्वेंटी टू माइनस बी टी करूँगा मेरा ट्वेंटी आएगा, ठीक है। तो ये टोटल आपका इतने सेकंड्स हो गए। अगर मैं इसका सम करूँ, एवरेज पूरा वेटिंग टाइम का सम करूँ तो ये कितना आएगा। अगर मैं इसको देखूँ, ये हमारे पास थी ये वेटिंग टाइम्स, ये हमारे रिस्पेक्टिव वेटिंग टाइम रहे, जो पूरी रेडी क्यू थी, ये मेरी पूरी रेडी क्यू थी, रेडी क्यू में आपका इतना वेटिंग टाइम रहा, ठीक है। अब मैं इसका एवरेज निकालूँ तो मेरा एवरेज आएगा थर्टीन, ठीक है। तो मेरा एवरेज वेटिंग टाइम जो है, एवरेज वेटिंग टाइम थर्टीन रहा, एवरेज वेटिंग टाइम जो है थर्टीन रहा। अब अगर मैं इसको ना रेडी क्यू को थोड़ा, जो रेडी क्यू जिस रेडी क्यू में जिस तरीके से प्रोसेसेस आई हैं इसको मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ। अब एक दूसरा सिनेरियो हम देखते हैं जिसके अंदर हमने क्या किया है, जो पी वन प्रोसेस जिसका सबसे ज़्यादा बर्स्ट टाइम था, अब मैं उसको सबसे एंड में लेके जा रहा हूँ, ठीक है। मतलब सबसे पहले FCFS वाले एल्गोरिदम में सबसे पहले कौन सी आई होगी, पी टू, फिर पी थ्री आई है, फिर पी वन आई है। तो पी टू पी थ्री जो पहली दो जॉब्स हैं उनका जो बी टी है, बर्स्ट टाइम है, वो कम है, और जो सबसे लास्ट वाली प्रोसेस है उसका बर्स्ट टाइम सबसे ज़्यादा है। अब देखते हैं हम एवरेज वेटिंग टाइम निकालते हैं, अब देखो कितना फ़र्क आएगा इससे। अगर मैं इसका गैंट चार्ट बनाऊँ तो सबसे पहले पी टू आई होगी, पी टू दो सेकेंड एग्जीक्यूट हुई, फिर उसके बाद पी थ्री आई होगी, two plus two four seconds, units seconds नहीं होंगे या यूनिट्स वर्ड यूज़ करूँगा मैं। पी वन आएगा, पी वन आएगा तो ट्वेंटी फोर, ठीक है। अगर मैं इसका कंप्लीशन टाइम अब लिखूँ तो इसको कितना कंप्लीशन में टाइम लगा, इसको दो सेकंड लगा, इसको चार सेकंड लगा, इसको चौबीस सेकंड लगे, ठीक है। अब मैं इसका Turn-around टाइम निकालूँ तो Turn-around टाइम क्या होता है हमारा, C T minus A T, C T minus A T करूँगा तो इसका टू सेकेंड्स आएगा, इसका थ्री सेकेंड्स आएगा, इसका ट्वेंटी टू सेकेंड्स आएगा। अब मैं डब्ल्यू टी निकालने की कोशिश करूँ तो वो आता है टैट माइनस बी टी, चलिए निकाल लेते हैं, जीरो आएगा, ये वन आएगा, ये टू आएगा। अब अगर मैं इसका एवरेज वेटिंग टाइम निकालूं तो वो सिर्फ वन यूनिट आएगा। तो इसको कहते हैं Convoy Effect. इसका मतलब जब एक हैवी जॉब जो जिसका सबसे ज़्यादा बर्स्ट टाइम था, ठीक है, अगर वो सबसे पहले आ जाती है, सबसे पहले आ जाती है तो उससे क्या होता है, उससे पंगा ये होता है कि बाकी सारी जॉब्स को वेट करना पड़ जाता है, क्योंकि सबसे पहली जॉब अगर ट्वेंटी यूनिट्स चलेगी, यानी ट्वेंटी, अगर मैं यूनिट्स नहीं यहाँ पे सेकंड यूज़ कर लेता हूँ थोड़ी देर के लिए, अगर मानो ट्वेंटी सेकंड्स चलेगी तो ट्वेंटी सेकंड चलेगी तो बाकी जॉब जो है पी टू पी थ्री जो पड़ी हुई है वो बहुत देर तक वेट करती रहेंगी। तो एवरेज वेटिंग टाइम मेरे पूरे सिस्टम का, इस रेडी क्यू को एग्जीक्यूट करने का एवरेज वेटिंग टाइम हमारा थर्टीन आया, जो कि बढ़ गया पहली जॉब की वजह से। इसी जॉब को अगर मैं थर्ड पोजीशन पर रख देता हूँ तो मेरा एवरेज वेटिंग टाइम आता है वन सेकेंड्स या वन यूनिट, ठीक है। तो इसको कहता हूँ मैं Convoy Effect. अब Convoy Effect की अगर मैं डेफिनेशन पढ़ना चाहूँ तो वो ये है कि अगर कोई एक प्रोसेस है जिसका हायर बीटी है, यानी लॉन्गर बीटी है, तो it will have major impact on average BT of different processes, ठीक है। ये हमने लाइव एग्जांपल से देखा, एक एग्जांपल से देखा हमने कि पहले की ही अगर बेसिकली बर्स्ट टाइम ज़्यादा हो जाएगा तो बाकी का वेटिंग टाइम बढ़ जाएगा, ठीक है। Convoy Effect नॉर्मली जो है ज़रूरी नहीं है सिर्फ प्रोसेसेस में ही या फिर स्केड्यूलिंग एल्गोरिदम में ही या FCFS में ही हो, बाकी इन जनरल इसमें नॉर्मली भी हो सकता है, नॉट ओनली सीपीयू। आप अगर कोई और रिसोर्स की बात करो, अगर कोई और रिसोर्स है आपका, कोई एक प्रोसेस सबसे ज़्यादा देर के लिए लेके बैठी हुई है और बाकी कोई और प्रोसेस भी उसको रिसोर्स को यूज़ करना चाहती है, तो जो दूसरी प्रोसेसेस जो वेट कर रही हैं उनका वेटिंग टाइम बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इसको मैं Convoy Effect बोलता हूँ, इसको मैं एक रिसोर्स की पुअर मैनेजमेंट भी बोल सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि रिसोर्स तो यार सबका ही है ना, मतलब यहाँ पे कोई पार्शियलिटी नहीं होनी चाहिए कि अगर P1 को रिसोर्स मिल गया तो P2 को भी रिसोर्स टाइम से मिल जाना चाहिए, ये मेरा गोल रहता है, ठीक है, CPU Scheduling algorithms का। तो ये था इस वीडियो में, हमने यहाँ पर कुछ jargons के बारे में पढ़ा, आपने थ्रूपुट, AT क्या होता है, BT क्या होता है, टैट क्या होता है, WT, CT क्या होता है, रिस्पॉन्स टाइम क्या होता है। अब हमने ये समझा कि गोल्स क्या हैं CPU Scheduling algorithm के, Pre-emptive Scheduling और Non Pre-emptive Scheduling क्या होता है, ठीक है, आपका Convoy Effect क्या होता है, Convoy Effect जो है इंटरव्यू में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है, Convoy Effect क्या होता है, ठीक है, तो ये इंटरव्यू क्वेश्चन आपका बन जाता है यहाँ पर। तो इसी के साथ इस वीडियो को ख़त्म करते हैं, मिलते हैं किसी नेक्स्ट लेक्चर में। Good bye.